बिना सोडा, बिना इनो, बिना दही के आज हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से एकदम क्रिस्पी पेपर डोसा, बहुत आसान है इसको बनाना और बहुत ही जाधा टेस्टी और क्रिस्पी डोसा बनके तयार होता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की हमारे इस आ अधा कप सूजी, तो यहाँ पर कोई भी फाइन वाली है, मोटी वाली कोई भी सूजी यहाँ ले सकते हैं, तो अधा कभी मैंने यहाँ पर सूजी भी इसके साथ एट कर दी है, और अब हम एट करेंगे यहाँ पर आदा छोटा चमच क्यूमिन सीट, टेस्ट के ऐट करेंगे खूप सारा हरा धन्या ओर अब इसमें एक कप पानी और इसका हम एक घोल तयार करेंगे तो इसके जो बैटर बनेगा वह थोड़ा consistency में बनेगा, यह थोड़ा सा पतला हमें बनाना है, बहुत जादा थिक के इसको हमें नहीं बनाना है, तो यहाँ पे हम एक बर सारी चीज़ों को अच्छे से mix कर लेते हैं, तो अभी आप देख सकते हैं इसकी consistency, क्योंकि हमने इसमें सूजी एड़ करें, तो थोड़ा देर हमें इसको 15-20 मिनट रेस्ट देना होगा, ताकि सूजी हमारी थोड़ी सी फूल जाए तो हम यहाँ पे इसको ढग के कम से कम 15-20 मिनट के लिए रख देते हैं और 20 मिनट बाद आप देख सकते हैं, इसका थोड़ा सा थिक हो गया है, तो अभी हम यहाँ पे इसे ऍसेज में और पानी अआट करेंगे, क्योंकि इसका गोलना हमें थोड़ा सा पतला ही रखना है, तो यहाँ पे मैंने आध हकी करीब इसमें और पानी अएड़ कर दिया है, और अभी आप इसकी consistency देख सकते हैं तो हमें यह इसी तरह का बना के तयार करना है क्योंकि हम एकदम पतला पेपर वाला डोसा बनाने वाले हैं तो इसके लिए हमें इसका घुलना पतला बना के तेयार करना है, तभी यह डोसा हमाएं एकदम क्रिस्पी बनेगा अब हम यहांपे एक तवा गरम करेंगे और इसमें मैंने एक चमज की करीब ऑविल डाल दिया है तवा को हमें यहांपे अच्छे से गरम कर लेना है उसके बाद ही हम इस दॉसी को यहांपे फैलाना है तो यही ध्यान रखना ही, जो भी तवा आप ले रहे हैं दोसा तवा या लोहे वाला तवा उसको पहले हम अच्छे से गर्म कर लेंगे यहां पर हमारा जो दोसा वाला घोल है उसको हम एक बर अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि सूजी जो है वो नीचे बैट जाती है तो इक पर अच्छे से mix करने के बाद हमारा ये जो डोसा वाला batter है ना हम इसको तवे में side से फैला देंगे अच्छे से यहाँ पर हम एकदम पतला इसको फैला देंगे और एक से 2 मिनट हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो इसको हमें यहाँ पर low to medium flame पर ही cook करना है तभी एक डोसे में प्रॉपर हीट चारो साइट से मिले और यह चारो साइट से अच्छा सा cook को और आप देख सकते हैं जब इसमें इस तरह का हलका सा brown color आने लगे आपको दिखने लगेगा क्योंकि यह डोसा बहुत ही हमने पतला बना के तयार किया है और तब इसमें brown color आ जाए ना तब हम यह आपे इसको flip करके इस तरह से निकाल लेंगे और यह आप देख सकते हैं कि यह हमारा बहुत ही crispy वाला डोसा बन के तयार है आप इसका texture देख सकते हैं texture देख के ही समझ में आ रहा है कि डोसा हमारा काफी crispy बन के तयार हुआ है बहुत ही ज़गा टेस्टील लगता उसको oil से हम अच्छे से grease करेंगे उसके बाद हम यहाँ पर अपना डोसा फैलाएंगे तब इपे तो हमें इसी तरह से अपने सारे डोसे बना के तयार करने हैं आप देख सकते हैं कि इसमें बीच में इस तरह के आपको जाली दिख रही होगी तो कोई टेंशन नहीं इसी तरह से हमें बना के तयार करना है और एक से दो मिनट जब हो जाए उपर से हमें हलका सा oil spread कर देंगे जिससे कि यह डोसा एक्दम crispy बन के तयार होगा तो मैंने यहाँ पर अपना दूसरा डोसा भी इसी तरह से बना के तयार कर लिया है आप इसका texture देख सकते हैं इसको हमें यहाँ पर थोड़ा patiently cook करना पड़ेगा क्योंकि इसको cook होने में दो से तीन मिनट का time लग जाता है क्योंकि हम इसको low to medium flame पर cook कर रहे हैं जब इसमें इस तरह का brown color आने लगे नीचे के side से तभी हम इसको निकालेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें अच्छे से brown color आने लगा है तो चलिए अब हम इसको भी निकाल लेते हैं और यह हमारा आटा और सूजी से बहुत ही tasty and crispy वाला डोसा बनके तयार है आपने देखा बहुत आसान है इसको बनाना और आप इसका color भी देख सकते हैं बहुत ही प्यारा color आया है इसमें एकदम crispy बनके यह तयार होता है और अपनी favorite चटनी के साथ इसको serve करिए बहुत ही जादा delicious बनता है यह तो एक बार इसे जरूर try करें और फिर मुझे बताएं कि आपको इस recipe कैसी लगी अगर आपको मेरे आज की recipe पसंद आई हो तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करना ना भूलें